तो फ्रेंड्स ये जो आप देख पा रहे हैं video में, इसके बारे में नया करके क्या क्या बताऊँ आपको। इसके बारे में Bangladesh का shekh hasina अभी क्या बोल रहा है video में आपको बात करने मतलब बताने जा रहा हूँ। तो उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप मेरा video को आगे पीछे नहीं देखा का मतलब इस इसके बारे में आगे पीछे नहीं जानते हैं तो थोड़ा बता देता हूँ। दोस्तों ये Bangladesh का ये घिनौना काम किया है हिंदू लोग ने Bangladesh में। तो मूर्ति का पैरों के ऊपर में रखा है Kuran, तो आप देख पा रहे हैं जैसे। तो इसके बारे में shekh hasina क्या बोल रहा है और इसका लेकर तो बहुत ही दंगा, बहुत ही मारपीट, बहुत ही हल्ला हो रहा है Bangladesh में। अभी Bangladesh का हालत बहुत ही ख़राब है। तो फ्रेंड्स इसके बारे में तो shekh hasina कह रहा है कि इसका जैसे कि ये लोग ये लोग भी कह रहा है कि इस इसके बारे में पूरा पूरी इंसाफ चाहिए, नहीं तो बहुत ही दंगा हो रहा है, बहुत ही ये हो रहा है। तो इसके बारे में shekh hasina का जो कहना है कि जो भी बंदा ये घिनौना काम किया, जो भी इस Kuran को, इस धरती का यानी पूरा मूल एक किताब है जो दुनिया के लिए जो चीज़ है, उसका इतना बड़ा अपमान, कि, किसका इतना बड़ा हिम्मत हुआ कि ऐसा करके रखने के लिए। तो उस उसको अगर पकड़ पाए, यानी पकड़ लिएगा, ऐसा नहीं बोला कि पकड़ पाए नहीं, वो पकड़ लिए गई ऐसा कन्फर्म बताया। और पकड़ने के बाद उसको पूरा का पूरा सज़ा दिया जाएगा, इसका पीछे जो भी सज़ा होता है उसको सज़ा मिलेगा। और Bangladesh में जो भी लोग रहते हैं, जो भी लोग हिंदू मुस्लिम जो भी कुछ है, तो सबका समान अधिकार है और सबका समान अधिकार, सबका धर्म, सबका सब कुछ पहले से चलेगा और सबका अधिकार है। सबका जिम्मेदारी जो जो भी जो ये है मज़हब है वो पहले से फिर से चलेगा, इसमें कोई नहीं है, सबका समान अधिकार है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, shekh hasina ने ऐसा ऐसा करके बताया, तो जो भी बताया अच्छा बताया। तो लेकिन अभी Bangladesh में जो भी दंगा हो रहा है, जो भी कुछ हो रहा है, एक मुस्लिम होना, अगर एक मुस्लिम इसको देखे तो सबका ऐसा गुस्सा आएगा। तो ये तो पूरा अभी हर जगह पे मतलब आ, सब लोगों ने देख रहा है। अगर अरब का लोगों ने इसके बारे में देखेगा तो अरब अरब से भी क्या होगा, पत, क्या बोलेगा पता नहीं, जो भी है। लेकिन ये ये गंदा काम, ये घिनौना काम जो भी बंदा ने किया है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलना चाहिए। और इसके लिए जो लोग मैं मतलब लफड़ा झगड़ा कर रहा है उन लोग को भी मैं कहना चाहूँगा, तो आप लोग जैसे कि गवर्नमेंट से जैसा कुछ कर रहा है तो उसका साथ दीजिए। और ऐसा मतलब बिना ई करके मारपीट करके सिर्फ अपना ही नुकसान होता है, अपना देश का नुकसान होता है, तो ऐसा मत कीजिएगा। क्योंकि कोई भी काम में मतलब इतना अगर गुस्सा में करेंगे तो गलत से गलत होते ही रहते हैं, गलती का ऊपर गलती होते रहते हैं। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगा आप लोग धीरज रखिए। और जो भी लोग इसका मतलब Kuran को रखा, मैं अभी Bangladesh सरकार को कहना चाहूँगा कि आप लोग आप लोग जल्दी से जल्दी काम करके जो भी बंदा है जो भी ये ऐसा किया तो जल्दी से जल्दी उसको आ, पकड़ ले और उसका जो भी सज़ा होता है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा दीजिए। तो video पसंद आए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब आपका मर्जी अगर करना चाहते हैं कर लीजिएगा। So thank you thank you.